दोस्तों, MBBS Admission में जो है कुछ बदलाव हुए हैं और इस बदलाव को एनटीए ने अपनी इस ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन में शेयर किया है। आप इसको देख लीजिए, आप इसको ऑफिशियल साइट पर के डाउनलोड भी कर सकते हैं। बेसिकली इस जो है नोटिस में ये बताया गया है कि इस बार जब MBBS Admission होगा, चाहे वो NEET का हो एमबीबीएस या फिर बात जेई की हो, तो जो बच्चे एनआरआई बच्चे हैं उनके लिए क्या रूल है। आप सभी को पता है कि अभी तक का जो रूल है अकॉर्डिंग टू सुप्रीम कोर्ट जो है, अगर आप एनआरआई बच्चे हैं यानी आप इंडिया से बाहर से हैं, उस कंडीशन में आपको NEET एग्ज़ाम जो है सबसे पहले वो क्वालिफाई करना होता था। उसके बाद जो एनआरआई सीट्स होती थी उन सीट्स पर एडमिशन मिलता था। लेकिन जो लेटेस्ट अपडेट आई इसमें एनटीए ने बताया है कि अब जो बच्चे एनआरआई कोटा से हैं, जब वो NEET एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लेंगे उसके बाद वो इंडिया में एमबीबीएस हो, बीडीएस हो, बीएचएमएस हो, बीएमएस हो, इन सभी में जो है जो नॉर्मल सीट्स हैं ऑल इंडिया कोटा की, उसमें भी एडमिशन ले सकते हैं। और इस चीज़ को जो है जो भी रेगुलेटिंग बॉडी है, जैसे एमबीबीएस के लिए एनएमसी होती है, बीडीएस के लिए बीडीएस काउंसिल ऑफ इंडिया है, ठीक है ना, ऐसे ही जो है बीएमएस के लिए जो आयुर्वेदा काउंसिल है, ये सभी मिलकर डिसाइड करेंगे ministry of health and family welfare के सुपरविज़न में, ठीक है। तो ये जो बच्चे एनआरआई बच्चे हैं उनके लिए MBBS Admission जो बदलाव हुआ है उस बदलाव को इस ऑफिशियल नोटिस में बताया गया है। बाकी बच्चे जो इंडिया के हैं आपको इस नोटिस पर ध्यान देने की कोई विशेष ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो मैंने इन शॉर्ट आपको सब कुछ बता दिया कि इस नोटिस में क्या कुछ कहा गया है। बहुत सारे रूल्स सेक्शन बताए गए हैं, बट इन रूल्स को आपको कोई जानने की ज़रूरत नहीं है। बस सिंपल सी बात समझिए कि जो बच्चे एनआरआई कोटा से आते हैं, जो इंडिया के बाहर के बच्चे हैं, वो अगर NEET एग्ज़ाम क्वालिफाई कर जाते हैं, अच्छा नंबर ले आते हैं, तो एनआरआई सीट्स के साथ में उनको ऑल इंडिया कोटा सीट्स में भी एडमिशन मिल सकता है। इसके लिए पर्टिकुलर कोर्स का जो रेगुलेटिंग बॉडी होगी वो ministry of health and family welfare और मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के साथ में डिस्कशन के साथ में जो है उन सीट्स को उन बच्चों को दे सकती है, ठीक है। सो इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद।